निर्ने लिया जाएगा मैं मानिया सदस को ये भी अवगत कराना चाहूंगा कि आपने मुझे एक चिठी दी 20 तारी को लिखकर जिसको मैंने फॉरवर्ड कर दी हमने चिठी 24 तारी को ही केंदर सरकार को लिख दी है एडिशनल फंड्स के दिये देने के लिए और अगर आप से संबंदित स्थनों के विकास पर तो वो पूरी सूची भी मेरे पास मौझूद है। लेकिन इस एक साल में आवशक्ता महां है नहीं क्यों हमने SDM सराडा जो है कमेटी के चेर्मेन जो कमेटी बनी हुई है उनको भी पत्र लिखा है दुबारा कि आप और कोई आवशक्ता जो भी अगर हो तो उसको बार इस्टिमेट हमारे पास भी जो है अगर आप और कोई सुरक्षा की कोई व्यवस्ता नहीं होने के कारण से जो काम आपने कराया है वो भी बिलकुल खंडर हो गया है क्या इसके बारे में कोई सरकार विचार करेगी किसी स्थान को विक्सित कर देने के बाद वो सुरक्षित रहे इसके लिए सरकार कोई विचार रखती है अधर नियता प्रतिपक्ष ने बहुत ही अच्छा सोजाव दिया है और निश्यत रूप से इस पर हम विचार करेंगे और जो आपने विचार रखा है इसके लिए आपको धन्यवाद देना चाहता है अगले अप्रस्ट प्रस्ट संक्या 356 अध्यक्ष मौदे क्रम संक्या 1 जी हां क्राम पंचायत इंदरपूरा की सम्चान घाट की भूमी पर अतिकमण है क्राम पंचायत इंदरपूरा के चक 17 MJD की 1.012 हेक्टर सम्चान पर 11 परिवारों ने तता इसी चक पर 0.253 हेक्टर भूमी किसम गयर मुम्किन हड़ा रोडी की भूमी पर दो परिवारों ने अतिकरमन कर रखा है अतिकरमयों की सूशना पर्सिस्ट अपर संग लगना है क्रम संक्या 2 जी नहीं उक्त अवेत कब्जों को अटाने के संबन में तैसिल्दार संगरिया द्वारा प्रक्रन दर्च कर कारवाई पार्रम कर दी गई है गैर मुम्किन संचान की भूमी पर बसे 11 परिवार के खिलाब तैसिल्दार संगरिया द्वारा राजिस्तान उपनिवेशन अदिनियम 1954 की दारा 22 के तहट प्रक्रन दर्ज किये गई हैं जिसमें आगामी तारिक पेशी दिनाग 16-3-2020 नियत है तता गैर मुमकिन हड़ा रोडी पर बसे दो परिवारों के खिलाब तैसलदार संगरिया द्वारा प्रक्रन दर्ज कर निर्णे पारित कर दिया गया है तता संबंदि को दिनाग 18-3-2020 तक शुवां के स्थर पर अर्थिकर्मन अटाने बावत नोटिस जारी किया गया है दारा 22 के तहट विचार दिन प्रक्रनों में निर्णे पारित होने पर नियमन नुशार कारवाई कर दी जावीगी मैं आपके मार्फ मंतरी से पूशना जाता हूं कि गराम बटे इंदर बड़ा के अंदर शिम्शान काड़के ये सर्फ चार वी के जमीन थी आज कोई व्रक्ती जब उज़र जाता तो इसको संसकार करने के लिए कोई जगा नहीं है लोग आपने खेतों के अंदर जाके संसकार करते हैं और जो पूचे पास को जगाड़ी मैं मन्तरी से पूशना जाता हूं इसका जो कब्जा है कब तक हटा हटाएंगे ये मेरे को बताएं अध्यक्समोदे इस अतिकरमन के संदर्ब में नियमानुशार कारवई शुरू हो चुकी है तैसिलदार ने नोटिस दे दिया है ये नोटिस के जो नियमानुशार जो समय अवदी है इसको समाप्त होते ही नियमानुशार इसको कब्जा हटा दिया जाएगा अगला प्रस हरिश्टन दिमिना प्रस्ट संख्या 350 वाने यद्देक्स मोदे क्रम संख्या एक विदान सवाच छेतर देवली उनियारा में गत पांच बड़सों में खाद सुर्ख्या यूजना में जोडे वम काटे गए नामों का ग्राम बार बड़सवार संख्या विवरन प्रस्ट है पर संख्या ड़स्ट एक खाद सुर्ख्या यूजना अंतरगत खाद विभागद्वार्ण द्वारा अन्तोदै परिवारों को 35 किग्रा प्रती राशनकार्ड प्रतिमाह एवम बीपी एल इस्टेट वीपी एल एवम अन्य पात्र परिवारों को पांच किग्र प्रतियुनिट प्रतिमाहा के हिसाब से गहूं दिया जाता है क्रम संक्यातीन योग तो युजना में काटे गए नामों के निम्न कारण रहे हैं राज की ये सेवा सरकारी पेंसनर निसकासन स्रेणी के अनुसार अपात्र धन्यवाद द्यक्ष्मवदे मेरे सवाल का जवाब आचुका है अगला प्रस्त सुभास पुनिया जो ठावन मानिया द्यक्ष्मवदे खंड एक सोर्जगर्ड विदांस्वाक्षित्र के कुल नो राज की विद्याले बिजली किनेक्शन से वंचित है विद्याले वार प्रिशिष्ट विवरन प्रिशिष्ट कैपर सल्लंगन है खंड दो विद्यूत कनेक्षन वहिन राज के विद्याले में विद्यूत कनेक्षन का कारिये MP CSR, जन सहयोग, एम विद्याले विकास कोष इत्यादिशे किये जाने का प्रावधान है इस येतू प्रियास किये जा रहे हैं वित्य प्रावधान उपलब्ध होने पर विजली कनेक्शन करवाई जासकेंगे खंड तीन विद्यूत कनेक्शन विहिंद राजके विद्याले में विद्यूत कनेक्शन का कारिये MP, MLA, CSR, जन सहयोग, एम विद्याले विकास कोष इत्यादिशे किये जाने प्रावधान है इस येतू प्रियास किये जा रहे हैं वित्य प्रावधान उपलब्ध होने पर ही पीजली किनेक्शन करवाए जास केंगे चार दिवारी निर्मान है तू महात्मा गांधी नरेगा CSR MLA M.P. लेट आदी योजनाव से प्रियास किये जा रहे हैं वित्य प्रावधान उपलब्ध होने पर चार दिवारी निर्मान करवाए जाना संभव होचकेगा समगर सिक्सा अभियान अंतरगत राज के विद्यालों में आदार भूत बोतिक सुविधान की पूर्ती जैसे सोचाले, लेब, एन्ने कक्ष आदी के निर्मान कार्य सुविक्रत किये जाने के प्रावधान है योजना के प्रावधान अनुसार परतिवर्ष मानव संसादन विकास मंत्राले भारज सरकार को वासिक कार्य योजना यहों बजट के परस्ताप प्रेश्ट किये जाते है मानव संसादन विकास मंत्राले पारश सरकार द्वारा उपलब्ध वितिय संसादन के द्रिश्टीगत परती वर्ष आधार बुथ सुविधाओं के निर्मान के स्विकृति जारी की जाती है श्रीकरती प्राप्त होने के प्रच्छाद निर्मान कार्ये करवाय जाना संभव होशकेगा मरतमान में शूर्दगेड़ विधान प्रक्षेतर के राज के विद्यालों में विभिन योजनाओं के आधूर वूत बहुतिर श्रीविधाओं की पूर्थी हैत्यू करवाई जा रहे निर्मान कारियों का विवरन में संभावित पूरुनता का माहे प्रिशिस्ट खेपर सनलगन है अदेख जी आपके मादिम से में पूछना जाओंगा कि किन किन विद्यालों में MP और अमेले लेड से कनेक्शन अभी तक हुए हैं वो विवरन हमें चीए उनमें अपने स्तर पर भी कनेक्शन करवाने का विचार रखती है क्या खंड तीन में इन्होंने आदार बूत सुईदाओं के लिए जो एक सुची दी है उसमें बारा विद्याले तो ऐसे हैं जिनमें अभी तक कोई काम नहीं हुआ है क्या अब तक देरी का क्या कारण है और देरी के लिए जो दोसिय हैं उनके खिलाब कोई कारवाई का विचार रखती है सरकार ंदेर, लिए, जी इन्होंने यह नहीं पुचुचा कि कौन कौन जब दोर हैं इने पूचा कि कितने विद्या वई-धावग जिनमें बिजले कनेकशन मंने सुची दी नो में नहीं बेवरा और विचलिय अकनेटन सरकार की तरफ से कोई प्रकार का वित्य प्रावदान नहीं है इसलिए एमेले में साथ से निवेद ले प्रण से पैसा देंगे तो विजली का क्नेक्शन करा दिया जाएगा अधार बूल सुविदाएं जैसे माले ये मकान है लेब है ये भारेश सरकार के मंत्रा लेशे आते हैं पैसा उसमें किया जाता है चाहर दिवारी का कोई प्रावधान इस फंड में समग्र सिक्सा अभ्यान में नहीं है अगला प्रस किर्णा सिंग प्रेशन संका तीन सौन सट अधिक समोदे खंड एक विदान सबाचेतर बाड़ी में वर्स दोजार चौदा से सह सिक्षा का राज की महाविद्या बाड़ी शंचाली ते उक्त महाविद्या र में विज्यान इंव वानी जी संकाय नहीं है केवल कला संकाय संचाली ते हंड दो इकत महाविद्याले में वरिश सायक वरिश लिपिँ यम्च रוש सिर्णि करमचारी के करमसे दोदो पद रिकत थे हैं लिख्यान अम्मानी जी से संकाई खोले जाने पर विचार किया जा सकेगा जो पाध काली है मंत्री जी ये कब तक वरे जाएंगे और जो इस्टाप है वैसे पहले से ही कम है व्याकास्ता का पद है वो आपना अलवा डेबुडेशन पर लागा राखा है दो दो पद खाली हैं लगे कितने थुड़ाई है और बताए दे मानी सदेश मानी मंत्री जी इसमें उक्त महा विद्याले में वरिश सायक और चतु कितने पद्रिक्त है तो उन्हें उत्व परि बारे में कुछ नहीं है तो मानी इद्च मोदे राज की वबहुत बारी में जो सेक्षिनिक पद हैं वो दस स्विकरत हैं उसमें से 7 पद वरेये हैं और 10 स्विकरत पद हैं ग्यारा उन 메से 4 पद वरेये हैं रिख्पदों को जो हमारे जैन liegt अव्यर्ति अपलब्द होंगे आगामी समय में उन्की उपलब्ता होने पर व giàसे जाए कि इसमें सूचना में टीचिंग के बारे में कुछ भी नहीं लिखा है नहीं मानिया अच्छा मुद्ध मैं तसर बतना पूछना चाहते हूं मंत्री जी से का जिए पांसो बच्छी लगा है उस मैं को लोई मैं तो रहा इस पर कहीं से भी जो अधर अधर अपना डेपूडेश सी करे जाएं मानिया अधर्च मुद्ध एक जो बढ़ाने की बात है कि जो बच्छी के बात है जो रिक्पद हैं उनको उन विश्यों को हमने रेश योजना के तहित जिला मुख्याले से हमारे जो दूसरे उसी विशे के सिक्षक है उनको लगा करके और पूरा जो पाठी कर है वो पूरा करवाया है और जहां तक अलवर में कारियोस्तार्थ सिक्षक की बात है तो उनकी कारियोस्तार्थ जो है उनको दुमेंदिरस्त करने की गोश्चना करते है अगला प्रस संदीप सर्मा रश्न संख्या 27 एक पूरवर्ति सरकार के समय बर्तियों के लिए जारी विःग्यापनो संबंदित सुचना परशींड कपर संगलगन है दो विःग्यापित पदों में से की गई परतियों उन में से रिक्त रहे पड़ों का वीवरंड परसिस्त क कि कॉलम साथ पर उपलब दे तीन परसिस्द पर संग्लगन रहे चार वीवरंड परसिस्द गाँ पर संग्लगन है पांच जी हाँ समय सीमा सुनिशित किया जाना सम्बो नहीं है मानिय अद्यक्ष मौद है मैं आपके माद्यम से मंत्री जी से जानना चाहूँगा कि खंड संख्या 2 में आपके अत्तर के अनुसार पूरवर्ती सरकार के समय की जो शेश भरतियां हैं जिन पर अभी तक निक्ति नहीं हो पाई हैं ये भरतियां कब तक पूरी हो जाएंगी परशिष्ट खापर आपने 33,829 पदों को नरस्त किया जाना बताया है इनको नरस्त किया जाने के कारणों से अवगत करा दें और वर्ष 2019 के बजट में आपने जो 75,000 भरतियों की गोशना की थी इनकी वरत्मान प्रगती क्या है करिपया इसकी जान का अज्यक्स मोदे 33,829 विद्याले साइक कोगा जो विग्यापन जारी किया गया था वो पूरवर्टी सरकार ने इनिर्स्त कर दिया था उसके बाद कुल मिलाकर के 2,6,764 पद की विग्यप्तियां पूरवर्टी सरकार ने अपने पूरे कारेकाल में जारी की थी उसमें से पूरवर्टी सरकार के वक्त में नियुक्तियां मातर एक लाक चार अजार चारसो बैयासी पदों पर हुई हमारी सरकार आने के बाद वर्तमान सरकार के वक्त में 35,200 नियुक्तियां दी जा चुकी है देखिए विग्यापन अध्यक्समोदे किसी भी वक्त जारी होता है नियुक्तियां किस वक्त होती है वो किनी जाती है तो मैं समझता हूँ कि विग्याबंदो जाते जाती सरकार ने काफी संख्या में जारी कर दिये लेकिन नियुक्ती नहीं कर पाए वर्तमान सरकार जो है उसने आने के बाद काफी नियुक्तियों पर कारवाई किये और अभी तक 35,209 पर नियुक्तिया दिये जा चुकी है और इसके अलावा वर्तमान सरकार के कारिकाल में परिक्षा परिणाम जारी हो चुके हैं 24,777 में परनों के साक्षात कार प्रस्तावित है 5,202 में के परिक्षा आयोजित किंतु परिणाम जारी करना से 7,023 पर विग्यापन प्रकासित 25,936 विग्यापन जारी किया जाना स से 7281 नियाले में वाद लंबी थे 18940 आटने अद्धिक्षमोद है जो आर्पी एसी और आर एसेम एसेस्बी द्वारा कंड़क्तियों की पिरक्रिया है इनकी समय से गंबीरता पूर्वक विचार रखती है आरेस दो अजार जिनके अभी तक रिजल्ट नहीं आए तता LDC 2018 जिसका रिजल्ट आ चुका है जुक्ति नहीं मिली है और विक्त विभाग में अटकुई बढ़तियां तता नियाले में विचाला दीन बढ़तियों के कितने मामले अवित लंबित हैं इनको किलियर करवाने के लिए सरकार क्या प्रियास करें किर्पया अउगत करा है तेइस इसके अलावा परिक्षा परिड़ाम जारी हो चुके हैं 2477 में के साक्षातकार प्रस्तावित 500 ब्राण में के और जो आपने परिशिस्ट में मैंने पूरी जानकरी आपको एक एक विभाग की दे रखी है आप पर्टिकुलरली किसी विभाग का जानना चाहें तो इ के एक विभाग की दी हुई है कहां कहां जेक्स मोझे कौन सा प्रिक्रण लंबी थे प्रशने के खंड चार में जो टोटल वेकेंसी बताई है दो लाग पिचानव हजार एक सो चवदा इसमें से पिछले बजट में आपनी बजट गोशना थी पिच्चोतर हजार लोगों की बढ़ती करेंगे उसमें क्या प्रोग्रेस है उसमें विग्यापती जारी कितने की हो गई सेलेक्षन कितने का हो गया परिक्शा कितनी हो गी हो ता दिया कि अद्यक्स मों ते ये बात सही है कि हमारे बजट में लगबख चौत जार पांसो चौराण में विक्जियों की बढ़ती की गोशना की थी इस में से हमने 35,209 पदों पर तो नियुक्ति दे दी और बाकी जो प्रोग्रेस है वो मैंने आपको वर्त में तो इसमें बता रहा हमने दे दी 35,209 को तो नियुक्ति दे चुके हैं और अभी परिक्षा परिणाम जारी कर दी है 24,770 में के उनकी भी नियुक्तियों की प्रक्रियाद चल रही है साक्षादकार प्रस्तावित है 500 पराण में के परिक्षा आयुजित कर ली परिणाम 70,030 के सेस हैं और विग् दी आप करेंगे तो एक लाग कुनीस जार साथ सो टेतर होते हैं देखिए एक मिनट मेरे पूरा कंप्लीट लैट मी कंप्लीट फरस्त जिक्स मोदे इन्होंने जाते जाते लगबग एक लाग निक्तियों की विग्यापन जारी कर लिए बढ़तिया कुछ भी नहीं की खाली विग्यापन जारी करने से बड़ती थोड़ी होती है हम लोगों ने तो आपको एक एक डिटेल दिये कि इसमिस प्रकार से कर लिए एक लाग निस जार साथ सो टेतर लोगों की जो सूची मैंने बताई है प्रकरिया दीन है और इनकी बहुत सिक्र प्रकरिया पूरी कर ली ज ग्यापन हुआ कितने की परिक्षा हुई और कितने उसमें से नियुक्ती हुई ये बता दो मैंने बताई है ना जिक्ष मोदे कि अभी वरतमान सरकार के कारेकाल में परिक्षा परिणाम सोई सजार साथ सो सजार में काणेय जी ये परिया से पूरी सरकार का पूचे नहीं अगला प्रस अलग से प्रस ने अगला प्रस अनिटा पदेल प्राशन संख्या 301 प्राशन संख्या 301 103 360 सॉरी प्राशन संख्या 301 एक जी हाँ, दो सांगोच छेतर में अनुपयोगी रियासत काली इन पुलियों में से काली सिंद नदी पर, आजादपूर, उजाड नदी पर, सांगोच कस्पे के समीप, मंदाप, इवं मिनोथ, खुर्द, तसा पर्मन नदी पर तोक मुव पुलियाओं को एनिकट में परिवर्तन करने का कारे जल्स अंसादन विबाग द्वाग द्वारा कराया गया है, भूजल इस्तर का आंकलन प्रक्रिया धीन है, तीन, वानित इस्तान पर एनिकट निर्मान नहीं किये जाने से, रपट पुलिया के शातिकरस्त होने परिवर्ता भविश में एनिकट निर्मान की लागत ज्यादा होने की संबावना है, जल्स अंग्रक्षन इवं बूजल इस्तर में वर्दी एतू, काली सिंद नदी पर दूलेट रियासत कालीन पुलिया को परिवर्तित कर, एनिकट बनाने के प्राप्त प्रस्ताव के क्रि दो में इन्होंने जिन प्रियासत कालीन पुलिया का उलेक किया है, इनका निर्मान कितने साल पहले हुआ था, और इसका आंकलन करने में सिचाई विवाग को कितने साल लगते हैं, कि आप इसका आंकलन कर रहे हैं, उसको कितने साल लगते हैं, आंकलन करने में इन मीटर से हम आंकलन करते हैं और पीजो मीटर जो है वो आपके बता सकता है कि बूजल स्थर में अबर्दी हुई है दोजार अठारा के दोरान पूरी पंचाय समीती सांगोद में औससे अधिक वर्षा नौ सो सतर एमेम होने के कांड मांसून पूर वर्ष दोजार उनीस के बू तोजार पंडरा से अठारा तक मांसून पूर जलस्तर में गिरावट दर्श की गई है पीजो मीटर जो है वो स्थांगोद में ही बूजल विवाग का जल्म आपने तू इस्थापित है मानने अद्धिक्स जी मंत्री जी ने उतर दिया है मैं आपकी इतना सा जानना चाहू कि सांगोद में बीस हजार ट्यूब वेल से सिंचाई होती थी और इन पुलियाओं के बनने के बाद वो सारे ट्यूब वेल चालू है इसको बनाएंगे नहीं बनाएंगे बनाते तो ठीक नहीं बनाते तो मना कर दी जिया सांगोज विदान सबक शेत्र में तेसिल कनवास में काली सिंद नदी पर ग्राम धूलेट से खानपूर रोड पर रपट को एनिकट निर्मान में परिवर्थित करने के प्रिस्ताव राजीव गांधी जल संचय योजना अंतरगस विकरती ये तू जिला करेक्टर कोटा को दिनांग पांस तीन दोजार वीस को मुख्य बियंता जल संसाजन संबाग कोटा द्वारा बेजे गए है वहां से प्रिस्ताव आने पर जैसे ही वित्ती संसाजन उपलब दोंगे उस अबिशंचित कारियों में से स्विक्रत्वा प्रकरदीन कारेयों का विवरण परसिष्ट ए के एक एवो अस्विक्रत कारेयों का विवरण दो पर संगलंग है खंड दो, उक्त स्विक्रित कारियों की फ्रशासनिक एम वित्य स्विक्रितियों का विवरन परिशिष्ट A1 पर संगलंग है खंटीन अभिशंचित कारियों की निर्धारित समय विदी में प्रशास्निक वा वित्यस विकृतियां जारी किये जाने के पूर्ण प्रग्राइस किये गए हैं कतीपय प्रग्रणों में भू स्वामी मित्व स्पष्ट नहीं होने अप र्याप्राशी के अधि कारणों से वित्यस विकृतियां जारी के जाने में वेलम हुआ है चार जी हां अजमेर के मास्टर प्लान की अंतरगत अधिसूचित शेरी शेतर में क्रिशी भूमी जो खातिदाई में दर्ज है उसका राजस्तान भू राजस्व अधिनियम 1956 की धारा 91 के तहट आबादी प्रियोजना आर्थ नियमन दूपांतरन आमंटन का अधिकार अजम प्रक्रण विशेश के गुण अवगुण पर निर्वर करेगी राजस्तान भू राजस्व अधिनियम की धारा 91 के तहट खातिदारी भूमी को अबादी में परिवर्तन करने के लिए खातिदार द्वारा आवेदन प्रसुत किये करने पर अथ्वा सम्मदित स्थानी निका के दौरान स्वप्रेणा से संग्यान लेकर सम्मदित भूमी को अजमेर विदकास पदिकरन अजमेर के नाम दर्ज कर स्विकृति में शेश रहे अविशंचित कारियों को नियमन सा स्विकृत किया जाएगा खंड पाँच जीहां मारनिय विधायक महदया की अविशंसा पर योजना के दिशान दिर्देशों के अंतरगत अत्यादिक पुरानी घनी अबादी में भी कारे स्विकृति किये गए हैं खंड 6, उक्त स्विकित कार्यों में से 10 कार्य नगर निगम छेतर में स्विकित किये गए हैं, जहां सम्मधित वाडों में लगबग 850 परिवार रहते हैं, इसी प्रकार 28 कार्य अजमेर विकास प्रदिकन छेतर में स्विकित किये गए हैं, जहां सम्मधित छेतर में लगबग समयावधी में प्रशाशनिक और वित्तिय स्विक्रतियां जारी किये जाने का पूर्ण प्रियास किये गए हैं तो मैं आपको जो आपने मंत्री उपमोख्य मंत्री जी ने जो मुझे परिशिस्ट उपलब्द कराया है वानिया देश्मोदे उसमें मेरे 42 कामों की अनुशंश बस्ती जलकारी नगर में सामुदाइक भवन का निर्माण कारे हैं अब ये मैंने स्विक्रतियां जार बीस चल रहा है मात्र तीन लाक रुपे का काम है अजमेर विकास प्रादिकन कारिकारी अजंसी है इसमें भू स्वामीत्व का कोई परिशानी नहीं है कोई आडे नहीं ये यू आईटी की लैंड है यू आईटी की लैंड पर ये काम स्विक्रत हुआ है फिर ये काम ये दो साल पश्चार भी अभी तक क्यों नहीं हो पाया दूसरा मानि अध्यक्ष्मदे क्रम संक्याच है इसमें में लिंक रोड पर 33 की की लाइन को शिफ्ट करना है क्योंकि तो में लिंक रोड है, में रोड है, 33 के वी के लाइन उसके बीचों बीच से जारी है, इसलिए मैंने 1 लाख रुपे स्विक्रत किया था, 50 अजार रुपे की टेक्निकल स्विक्रती जारी हुई, और ये मैंने 116, 2018 को स्विक्रत किया है, ये कारियास तक पूर्ण नहीं हुआ, मानिय अद्धेक्ष मोदे, आगे आप देखेंगे, वार नमबर 17, अंतिनी होगा, प्रस नाप पूछले, आप सीधा प्रस ने, जो मैंने स्विक्रत किया, वो क्यों नहीं हुए, यों पूछते जाएंगे, मानिय अद्धेक्ष मोदे, इनमें बूस्वामी का कोई, व्यावदान नहीं है, ये काम आप कब तक मानिय अप मुक्या मंत्री जी, कब तक आप पूरा करा देंगे, इतना मेरा निवेदर, अद्धेक्ष जी, जब इस सवाल आया था, तो मैंने धारिवाल जी को कहा, मैंने का, मैं देखता हूँ, ग्रामी निविगास मंत्रा ले, ये शेहर का है, तो धारिवाल जी ने कहा, कि सचिन जी, आप मेरे मंत्रा ले का भी मज़ा चख लीजिए, इसलिए सवाल मेरे को दिया गया है, लेकिन मैं माने से दस्या के बात को कमईटा से लेता हूँ, क्योंकि अद्धेक्ष जी, जो सवाल इनों ने पूछा था, जो पूरक सवाल है, लेकिन मुख्य तोर पर जमीन का सवाल है, उस पर मैं अतना निविद्म करना चाहता हूँ, कि MLA LAD, MP LAD का कोई भी निर्मान काम हम जब तक स्टेट ओंड लैंड निवार नहीं कर सकते हैं, निजीस लैंड पर हम लोग काम स्वीकित नहीं कर सकते हैं, इसलिए जो कॉलनी का एक सवाल पूछा था था नोंने, उसको A.D.A. अपने अंदर लेगा, उसके बाद हम काम कर सकते हैं, जो बाकी सवाल पूछ नहीं माने धायक महदिया, कि टेक्निकल सैंक्षन और फिनेंस सैंक्षन ये तो सीओ कर सकते हैं, लिकिन जो एक्जिकूटिंग एजिंसी है, उसके तहट कहीं न कहीं लापरवाई हुई है, मैं अधारीवाल जी इस पर चर्चा करेंगे, अगर कहीं अधिक विलह है और इलम है, वो नहीं होना चाहिए, इसको जल से हल कराने की पोशिश करेंगे. मेरा निश्चित रूफ से मानिय उपमुक्य मंत्री जी ने जो का कि भू स्वामित्व से संबंदित कुछ काम ऐसे हैं, इन बारा कामों में पांच काम ऐसे हैं, जो भू स्वामित्व का खातेदाई भूमी होने के करन से नहीं हुए, लेकिन बाकी के छे काम मानिय जैसे मैंने पहले उले किया, हम कोडिनेट करके इसको एक्जिकुट कराएं, के दिया मंत्री जी ने, अधिक्ष मौधिया, जो विधायक मौधिया ने काम लिखे थे, वो सभी काम सेंक्शन हो गए हैं, तो हमारी तरफ से जो MLA-led का फंड है, उसमें कहीं को दिक्कत नहीं ह टेकिन जी एक्जिकुटिंग बॉड़ी है, अगर वहाँ पर कहीं विशेश कामों में विलम आ रहा है, तो उसको जल्दी कराने की कोशिश करेंगे, और जो आपने खासकर जो 5-7 काम जो बताएं हैं, क्योंकि एजमेर का मैं सांसद रहा हूँ, मैं खुद भूची लेके कर जो की बर्स 2018-19 में कटकर 3277.55 करोड रुपे रहा है, गाटे के प्रमुक कारण उपवायों का विलम परसिस्ट अपरुपलब्ध है, दो, निगम किसी भी प्रकार की अनिमित्ताओं की सिकायत आने पर जांच में, अनिमित्ता पाए जाने पर निमानुसार संबंदित अधि अधिकारियों के बुरुद अनुसास नात्मक कारवाई करता है, या एक नरंतर प्रक्रिया है, तकनी की अंकेक्षन विंग द्वारा भी निमित्त जांचे की जाती है, वा अनिमित्ता पाए जाने पर संबंदित अधिकारियों के बुरुद निमानुसार अनुसास नात्मक कारवाई की जाती है तीन, निगम के कारियों एतू प्रतेक इस्टर पर सबी इडिकारियों को समय समय पर सबी नरदिश्ट कारियों के संपादित करने की जिम्यदारी दी हुए है तकनी के लास्ट लगातार कम करने के लिए विद्यू तंत्र में सुधार कराए जा रहे हैं एवं अधिकारियों को प्रतेक स्थर पर उत्तरदाई बनाया गया है तक्निकी अंकेक्षन विंग द्वारा की गई जांच में फील्ड अधिकारियों अबले करमचारियों द्वारा किये जा रहे तक्निकी कारियों मे अनिमिता पाए जाने पर सड़ सड़ दूसी अधिकारियों अपले करमचारियों की बिरुद अनुसास नात्मक कारव की गई है च्यार उपापन में पार दरसिता अधिनियम दोजार बारा राजिस्तान ट्रांसपेरिंसी और पॉब्लिक प्रिकॉर्मेंट एक्ट के प्रावजानों के अनुसार निगम दोबारा सप्लायर से सामान की खरीद इप्रिकॉर्मेंट से की जाती है सप्लाई किये गए सामानों की भी जाँच मैन्यूफेक्टरर के वरक्स पर सप्लाई से पूर सामान की डिलीवरी के बाद सेंट्रल टेस्टिंग लेब द्वारा की जाती है एवं उक्त लेब द्वारा स्वीकर्ट सामानों को फील्ड में लगाया जाता है वास्वीकर्ट को फर्म को बापिस भेज दिया जाता है जब भी इस बारे में कोई सिकायत प्राप्ट होती है तो उस सिकायत की जाँच कर नेमानुसार कारवई की जाती है या एक सतत प्रक्रिया है वित्रन निकम द्वारा निविदा परक्रिया से कारेहतु कान्टरेक्टरों का चेहन किया जाता है कौन्टरेक्टर द्वारा लगाए जाने वाले LIne Material के जांच मेनुफेक्शनर के वक्स पर Dedicated Material Inspection Wing के अदिकारियों द्वारा सगन जांच करने के बाद डिलीवर होने पर उक्त सामान की सेंटरल टेस्टिंग धिबूरेट्री में जांच के बाद स्पेसिफिकेशन के अनुरूप पाए जाने पर ही लाइन मेटीरियल को फील्ड में स्थापित किया जाता है वापस करने मानुसार कारवई की जाती है मानने मंत्री जी सापके माध्यम से जानना चाहता हूँ क्या मंत्री जी सरकार के आदेश को कोई दिकारी बदल सकता है आपके आदेश के जो आपका मेटेल मेनेजमेंट स्टोर है उसका जो निग्राणी के लिए मुखे बेंता नुक्त है क्या टिये परस जो एइन स्तर का आदमी है वो उसको काम नहीं करने दे रहा दूसरा यो नोट इसीत प्रकार से है ऐसी जब हमारा यहाँ चीप इंदेर उसमें कारे रत है नोट अलर दिकारी स्मार्ट सीटी बगेरा का तो बदल करके कैसी रेंका को दे दिया गया क्या एक करप्शन को बढ़ावा नहीं नमर वन दूसरा आपके जो ऐसी है एक नोट जारी करके मेसर सी एंड आई के लिए प्रुस्षन प्राइवेट लिमिटेट को वेवसाइक प्रेसर वगेरा में लगने वाले टांसफर्स की जांच का अदेश दिया गया जिसे 1.5 क्रोड रुपया प्रतिवर्स नमरा नुक्सान हो रहा है इस्तीति यह है कि जब आप CTL के लिए आपने जवाब में लिखा है जवाब देने के पहले इसकी जांच की तीसा तीन साल पहले का आप गाटा-बादा बता रहे हो गे शाल का कितना है वो तो आप जानो बताना चाहो तो लेकिन मैं आपसे कहना चाहता हूँ जितनी डिमांड है उतना रेलाजेशन है और यह दो यह वो नोर्स हैं जो और जारी किये गए कि A.E.N. को चीप इंदेर के उपर A.C. को चीप इंदेर को उपर जिस तरह से आपके इसमें हो रहा है मेटेल मेनेजमेंट में जिस तरह से पर्चेज में हो रहा है ट्रांसफर्मर चेकिंग में हो रहा है जब घट्यास तरह के ट्रांसफर्मर आ रहा है उसके बारे में आपने मंत्री जी अध्यक्स मोदें इन्होंने एएन जो है चीफ इनियर के उपर काम कर रहा है इस तरह का पुछा ही नहीं कोई स्पेसिफिक उदार्ण दे तो मैं उसको चेक कर वा लूँगा लेकिन कुल मिलाकर इन्होंने ये पूछा था कि जो गाटा जो है उसका क्या का रहा है तो गाटे क कारण एक तो शीज़त जो है पंदा परसेंट होनी जाहिए उसकी जगे कीस पॉइंट सम्थिंग परसेंट एक कीस पॉइंट आट परसेंट हो रही है उद्य योजना का ब्याद सड़ रहा है उसके कारण से गाटा बढ़ा है और विजदी की खरीर जो है पहले चार पे चा कर रहा है या ट्रांसफ़ोर्मर में ये कर रहा है तो वह स्पेसिफिक मामला दे देंगे तो मैं उसकी जांक कर रहा दूंगा और इसके अलाबा हमने आएठ ठेकेदारों के खिलाब कारवाई की है मैसरस आरके एलेक्रीकल्स मैसरस आरसी इंटरप्राइजेज मैसरस विकास नादो दी करो ली इस प्रकार इन से 36 पॉइंट 36 लाग 80 जार रुपे की वसूल और वसूली किये सास्ती वसूल किये मैंने प्रस्ट दो में साफ लिखा है कि निगम में अनिमित्ता खतम करने वर्षाचार रोगने इसके बाद आप के माने अदिकिस मोदे समझ में नियाता है ति यह वर्ष्ट मंतिय हाया जाब से सरकार का दूसरा मैंने साब लिखा है कि कारवाय क्या की गई आप के ओरडऱ्र सको सरकार 22 आपके निगम के याज में बदलते हैं आप कोई कारवाई नहीं करना चाहते हैं वह आप छुपा रहे हो गट्यास्तर के टांसफार्मर आ रहा है यह कि प्रस्था करता है प्रस्था नहीं पूछा नहीं पूछा मैंने अपने रिप्लाई में इनको बदाया है कि 227 माइनर इंक्वारी की गई उसमें 19 के उपर हमने सास्त वसूल की, चौण में मेजर इंक्वाइरी की, उसमें से उन्नीस व्यक्तियों के खिलाब सास्ती लगाई गी, 68 पर कारवाई प्रक्रिया धीन है, और आठ ठेकेदारों के खिलाब कारवाई की, और इनके पास कोई भी ट्रांसपॉर्मर की, तार की, और कोई के समद्र समान की कोई इनके बास शिकायत है, तो मुझे दे मैं एसीपी से उसकी जांच करवाद मुझे रहे हैं, अनकित नहीं होगा, आप अनकित नहीं होगा, देदू उत्तर, प्रशन का खंड एक, सरकार द्वारा अजमेर के लिए स्मार्ट सिटी योजनांगर्ट स्विक्रत प्रोजेक्ट एवं उनकी प्रस्तावित राशी का विवरण परिशिष्ट आपर सलगन है। प्रस्तावित राशी में से अब तक व्योग की गई राशी का कारिवार विवरण परिशिष्ट आपर अंकित है। नमबर चार इस भाग का उत्तर भाग संक्या एक के उत्तर में नहीत है। मानिया अध्रिक्ष महद है। खंड एक में जो स्विकिर्ट प्रोजेक्ट है। क्या केंदर से जारी एडवाइजरी के गाइड लाइन्स का अनुसार अजमेर में एडवाइजरी बोर्ड की मीटिंग में ये प्रोजेक्ट स्विकिर्ट हुए हैं या इनके निर्णे कराये जा रहे हैं। हाँ तो कब कब मीटिंग हुई नहीं तो क्या सरकार इन एडवाइजरी बोर्ड की मीटिंग बुलाने की मन्शा रखती हैं ये पहला प्रेशन अधिक्ष मौदे जहां तक सवाल इस बात का है कि ये जितने भी प्रोजेक्ट हैं इनकी मन्जूरी कब हुई ये मैंने परिशिस्ट आहमें आपको दे दिया सुनिया वाथ सुनिये अब सवाल यह है कि ये किस तरीके से मन्जूर होते हैं आपने एडवाइजरी बोर्ड बता दिया एडवाइजरी बोर्ड नाम की कोई छीज नहीं होती स्मार्ड सिटी बोर्ड एक अलग बोर्ड है जो के हर सिटी में बचारों सिटी में अलग-अलग बना हुआ है सुनिया बात इनकी जो मिटिंग हुई है उसमें असी प्रोजेक्ट जो है मन्जूर किये गए हैं जिनका तारीक वाइस और कोस्ट वाइस सारा में आपको पर दे दिया गया है यह किस-किस तरीके से सलेक्ट हुए है पर शीदर यह है कि सबसे पहले सबसे पहले तो बोर्ड की बैठक होती है बोर्ड की बैठक में कारियों की स्यूकरती होती है फिर उसके बाद निवदा का परिपत्र और स्पेसिफिकेशन वगएर तयार होते हैं नमबर दो नमबर तीन पराता मुख्य कारिकारी अधिकारी से शूकरती के पश्चात नमबर चार निवदाय निकलती हैं और नमबर पाथ स्मार्ट सिटी से कंसल्टेंट की फर्म जो है अगर वो कारी रथ है तो उसके द्वारा टेंडर प्रोसीजर वगरे सब बनाया जाता है अध्या जी मेरा प्रशन दूसरा है मेरा यह है यह पता है जो पता है यह सब शूकरत्याँ मैं आपको बता चुका हूँ ना आपने यह पूछा कि मिटिंग कब कब हुई मैं आपको बता चुका हूँ कि यह कब मन्जूर हुए यह जितने भी 80 प्रोजेक्ट हैं आपके देखिए यह 2016 की स्कीम है इस्वार्ट सिटी और 2017 में सबसे पहले जो है इस पे इस पे काम चालू किया गया है नो मैने के बाद नो मैने के बाद में इस पे काम चालू किया गया है सितंबर 2016 में स्मार्ट सिटी की योधना की घोशना केंद्री सरकार के द्वारा की गई और 16 एक 17 से कार प्रारंब किया गया लेकिन 17 से लेके 18 18 से लेकर के 18 तक कुल मिला करके आउट ओफ 80 जो प्रोजेक्ट सेंक्शन किये बोर्ड के द्वारा उसमें से सिर्फ 10 पर काम हुआ और 70 में जो काम हुआ है वो 2019 में हमने काम चालू किया है अध्यक्ष महुद है मेरा प्रेशन इस पस्ता के ये तो मुझे पता है स्मार्ट सिटी बोर्ड होता है लेकि केंदर सरकार ने जन्र प्रतिरीदियों की भागीदारी मेंटेन रखने के लिए MP MLS के लिए एडवाजरी जाएंट की है जिसके गाइड़ाइंस में आपको प् केंदर सरकार ने इसमार्ट सिटी का बोर्ड बना हुआ है बोर्ड के कौन मेंबर होते हैं उनके अलावा वो चाहें तो किसी को बुलाएंगे वो चाहें तो नहीं बुलाएंगे अगला मेरा दूसरा जहीं प्रशना है कि क्या केंदर सरकार ने इतने रूपए आपको 924 करोर स्विक्रत राशी है प्रापत राशी 300 करोड है जे की गई अभी तक 120 करोड है तो क्या केंदर से भी 196 करोड आज चुके हैं इतनी धीमी गती से क्यों चल रहा है क्या सरकार इसकी प्रगती करना चाहरी है साथ में हिँविकर्ग परोजेक्ट में हैं जारी यडुवाजरी थी कि आपको ग्रीन और इनर्जी सेविंग का ध्यान रखना है किन है कि यह प्रोजेक्ट नहीं आप इसका ध्यान रख रहे हैं आ국द निवेदन करे हुँ प्रोजेक्ट लिये अश्वी में से शिर्फ 10 प्रोजेक्ट दोहजारा-ठाराइस दिसंबर तक तो है उन पर जो है वो सुक्रती हुई है बाकी जित्रे भी 70 प्रोजक्त हैं वो सब 2019 में जाकर के प्रोजक्त मंजूर हुए जिनके टेंडर हो गए जिनके काम चालू हो गए एक बात दूसरी बात आप ने पूछी के 320 ये केंद्री सरकार का जो आपने पूछा ना उसका फरिशिस्ट वैप में ने दे दिया कि कुल मिला करके 924 करोड रुपर सेंक्शन हुए है और मिले है कुल मिला करके आपके 300 मतलब रिशीव हुए सिर्फ 330 करोड रुपर ये जिसमें राज्य सरकार का भी हिस्सा है नगर कोई दो राएं नीके 120 क्रोड रुपर खर्चू है तो 120 क्रोड रुपर खर्च होंगे जी काम ही काम हुए हुए हुआ हता तक तो कोई काम ही नहीं हूआ अब गुणिष में काम हमने चालू किया है अगया अधरस्त है अधिन ठाटर वर्सुन संका 364 अभोग मेरे आपने ठ पर प्रस्ट पूचा हम उससे बन्याद बहुत बहुत धन्यवाद मानने अध्यक्षम होदे मैं आपके माध्यम से मानने ओबनेता प्रतिपक्ष का जवाब देना चाहूँगा खंड एक जी हां देवस्तान विभाग के अधीन मंदिरों में किसी भी तरह के आयोजन बावत व परिपत्र क्रमांग एफ चार कोश्टक में नौ संपदा देव अबलीक दोजार उननीस अबलीक 23992-24004 दिनांग 5 भारात दोजार उननीस को जारी किया गया था इस बावत कायराले पत्र एफ चार कोश्टक में नौ संपदा अबलीक देव अबलीक दोजार उननीस 24457-69 दिनांग 1612-2019 दोजार उननीस दोजार पुने समस्त सहायक आयोक्तों को लिखा गया था परिपत्र की प्रती परिशिष्ट आपर सनलग्ध है खंड दो वर्तमान में परदेश में प्रत्यक्ष प्रभार श्रेणी के कुल 365 मंदिर विभाग के देख रेक में संचालित हैं तथा इन पर वित्य वर्ष 2019 बीस में उननीस फरवरी 2020 तक 68,57,940 रुपे मात राशी पूजा अरचनाव परसाथ के लिए वेह की गई है जी हाँ प्रवंदित तीन विभाग द्वारा प्रवंदित अवं नियंतित राजकिय मंदिरों की उत्तर प्रदेश अबलीक दिल्ली अबलीक उत्तराखंड अबलीक गुजरात अबलीक महराश्ट में स्थेत करायदारों में 35,51,807 रुपे बगया हैं अब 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 आद्री मौदे जानना चाहूंगा कि आपने परशिष्ट दो के अंदर दो परिपत्र लिखे परिशिट एमें उसमें एक परिपत्र में आपने लिखा कोई भी धार्मिक कारिकरम होगा तो उसमें जिला परसासन से अनमुती आवशक होगी क्या इस जिला परसासन से अनमुती के लिए आप जो आप सक्त मान रहें उसको आप हटाने का विचार रखते हैं या नहीं देखिए मंती मौदे अद्यक्ष मौदे आप से निवेदन करूँगा कि जसौल में एक कांड हुआ था कि टेंट लगा के बाहर रायुजन किया गया था और उसमें आग लगी कई लोगों के मृत्यू हुई और उसके तहट ये आदेश जारी किये गए थे कि मंदर में कोई भी कारिकरम हो सकता है प्रांगण में अंदर मंदर के बाहर लोग टेंट लगा के कारिकरम करते हैं उसमें लोगों की मरने की घटनाओं की आशंका है इसलिए ये परिपद जारी किया गया था और सेफ्टी मेजर्ज रखते हुए मंदर परिसर में धार ये कारिकरम धार में कारिकरम किये जाएंगे ये जवाब मेरी तरफ से आपको निगे असलिकाल समाप तुवा मुझे माननी सदेशों को सुचित करना है कि निम्नां की तस्तगन प्रस्ताओं की चूचना प्राप्त कसी योग भूमी को अक्रसी प्रयोजन है तू सम परिवर्तन आदेश जारी करने से उत्पनिस्क्ति के समन्द में कुस्पंदर सिंग डबलेट सदेश के और से विकानेर जिले में माइनिंग इंजिनियर द्वारा जिप्सम तथा रेत की रायल्टी में अहनिय मित्ता बरते जाने से सरकार को हो रहे राजस के नुकसान के समन्द में संदीप सर्मा बन सेवन फाइफ सदेश के और से कोटा सहर में नियम विरुत संचालित हो रहे मेरिज गार्डनों पर नगर निगम एम योईटी द्वारा पक्सपात पूर्ण कारवाई किये जाने से उत्पनिस्ति के समन्द में सिम्रतलाल मिना एट सदेश के और से विदान सबाक्षेत सलुमर के राज की महाविद्याले सराडा को पीजी महाविद्याले में करमोनत करवाये जाने के समन्द में सिमतिकिरन मैस्वरी टू सेवन एक अनिस्दिस के और से विदान सबाक्षेत रा समन्द में दरीबा के सीजा सावियत प्रसासन की सिकायाइथ करने वाले वक्ती द्वारा आत्मत्या किये जाने से उत- movie के समन्द में। सुरेश रावत 19.0 सदस्के और से प्रदेश में हाली में बिजली के फिक्स चार्ड में बढ़ोती किया जाने से उत्पनिस्ति के समन्द में राजेंदर आठोड 138 सदस्के और से प्रदेश में बढ़ रही बिजली की दरों से उत्पनिस्ति के समन्द में अशोक लावटी 16 सदस्के और से विदान सबाक्षेत सांगा नेर में सवई मादोपूर रेलवे पुलिया रेलवे फाटक तता चोरा डिया पंप चोराय पर प्रती दिन लग रहे जाम से आम जन कोहरे परिसाने के समन्द में चंदरबान सिंग आक्या 53 सदस्के और से सी सावलिया जी मंदिर मंडल बोर्ड चितोड़ गड़ के गठन में अभी तक आडिट नहीं होने से उत्पनिश्टी के समन्द में सिफूल सिंग मिना 96 सदस्के और से विदान सबाक्षेट उदेपू ग्रामिन के राज की उच्च मादमिक विद्याले बलीचा की भूमी को अतिक्रमन मुक्त करवाये जाने के समन्द में बिहारी लाल बन जीरो फूर सदस्की और से विदान सबाक्षेत नोका के पुलीस ताना नोका से मैज 50 मिटर की दूरी पर दिनांग 8 मार 2020 को अपरादिक तत्व द्वारा गाड़ी पर पेट्रोल डाल कर एक वक्ति को जिंदा जलाने से उत्पंसितिके समन्द में से सेम लोडा 15 सदस्की और से पुली पदूलन्डी के अवसर पर दलित बस्तियों में हुए हिंसक हमलों से उत्पंसितिके समन्द में से रामलाल सर्मा 148 सदस्की और से पुदेश में किसानों को बिडली बिलोग पर सबसीडी बंद करने ठता सामानी उपोगताओं का सर्चार्थ के नाम पर शोसन किया जाने से उत्पंसितिके समन्द में से गुलाब चिन कटार्या 14 सदस्की और से सदन द्वारा परित अधिवकता कल्यान निदी संसोधन विदैग में कानून दस्ति से भारी तूटिया होने से पुदेश के अधिवकता द्वारा किये जा रहे आंदोलन के से उत्पंसितिके समन्द में सिबलवान पुनिया 98 सदस्की और से पुदेश में रीट बर्ती 2069 टीस वी लेवल अंग्रेजी मेरेक 826 पदों के लिए राइकोर्ट के आदेश होने के बावजूद भी वेटिंग लिस जारी नहीं किये जाने से उत्पंसितिके समन्द में सिबासु देवनानी 15 में सदस्की और से पुदेश में मेडिकल व्यापारियों द्वारा मास्की बिक्री में काला बाजारी करते हुए जनता के साथ की जा रही खुले हम दूर से उत्पंसितिके समन्द में उपरोग पस्ताव ऐसे नहीं है कि सदन की पुरु निर्दारित कारवाई को रोकर इन पर विचार किया जाए अता इन पर अनुमती देने में असमर्द प्रक्रा के नियम 295 के अंतरगत प्राफ्स उतना है